Dear students, welcome to Edu Hub. मैं हूं जयंत। आज हम डिस्कस करेंगे दोस्तों राव मालदेव के बारे में। ठीक है, हम यहाँ पे मारवाड़ का जो rathore vansh है उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों। अगर आपने पिछली क्लास अटेंड नहीं की है तो उसको जरूर देखें। रात को 9 बजे हमारी क्लास चलती है। तो हम डिस्कस करेंगे राव मालदेव। राव मालदेव ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की ओर से भाग लिया था। पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि राव मालदेव ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की मदद की थी। ठीक है, दूसरी बात, यद्यपि खानवा के युद्ध के समय मारवाड़ का शासक इसका पिता राव गांगा था। देखो, दो बातें मैंने आपको समझा दी कि राव मालदेव के पिता का नाम था राव गांगा, लेकिन जब इन्होंने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की सहायता की थी तब ये जो है जोधपुर या मारवाड़ के शासक नहीं थे। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई आपको। राव मालदेव ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की मदद की थी। इसने 1532 ईस्वी में बहादुर शाह के मेवाड़ पर आक्रमण के दौरान राणा विक्रमादित्य की सहायता भी की थी। दोस्तों, 1532 ईस्वी में बहादुर शाह के मेवाड़ पर आक्रमण के दौरान राणा विक्रमादित्य की सहायता की थी। तो हमने तीन बातें देखी है। राव मालदेव के पिता का नाम राव गांगा। राव मालदेव ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की सहायता की थी। उस समय ये मारवाड़ के उत्तराधिकारी या शासक नहीं थे, ये ध्यान रखना। ठीक है, फिर 1532 ईस्वी के अंदर इन्होंने क्या किया, बहादुर शाह के मेवाड़ पर आक्रमण के दौरान राणा विक्रमादित्य की सहायता की। 1536 में राव मालदेव ने, ये इंपॉर्टेंट है, देखो ध्यान से सुनना, 1536 ईस्वी में राव मालदेव ने जैसलमेर के राव लूनकरण की पुत्री, जैसलमेर के राव लूनकरण की पुत्री उमादे से विवाह किया। किससे? उमादे से विवाह किया, जो इतिहास में रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई। इतिहास में वह रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई। इस घटना का कारण यह था कि मालदेव व सवसुर व उमादे, रावदेव का ससुर व उमादे का पिता राव लूनकरण मालदेव की हत्या कराना चाहता था। ठीक है, देखो अब मैं आपको याद करता हूं, पॉइंट टू पॉइंट चीजें सुनो। पहली बात हमें ये ध्यान रखनी है, खानवा का जो युद्ध हुआ था राणा सांगा की सहायता किसने की थी? राव मालदेव ने की थी। पहली इतनी सी बात इंपॉर्टेंट है। दूसरा, 1532 में राणा विक्रमादित्य की भी इन्होंने सहायता की थी। तीसरा, 1536 ईस्वी की अगर हम बात करें तो 1536 ईस्वी में जैसलमेर के शासक राव लूनकरण की जो पुत्री थी उमादे, उमादे के साथ विवाह किया किसने? राव मालदेव ने। कब? 1536 में। देखो पहली बात, कब विवाह हुआ? 1536 ईस्वी में। किसका? राव मालदेव का। किसके साथ में? जैसलमेर के शासक राव लूनकरण की जो पुत्री थी उमादे, उमादे के साथ में विवाह हुआ। इसी उमादे को हम रूठी रानी के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसी उमादे को हम रूठी रानी के नाम से जानते हैं। अब ये रूठी रानी क्यों कहलाई? अब इस बात को सुनो कि जो जैसलमेर के राव लूनकरण थे वो मालदेव की हत्या कराना चाहते थे, यानी कि उमादे के जो पिता राव लूनकरण जैसलमेर के शासक, वो राव मालदेव की हत्या कराना चाहते थे। इसलिए क्या हुए कि जो ये राव मालदेव थे वो उमादे से बात नहीं करते थे। ठीक है, इसलिए उमादे जो है रूठी रानी के नाम से जानी जाती है। इसकी सूचना राव मालदेव की सास ने मालदेव को भिजवा दी। इस घटना के बाद मालदेव व उमादे के संबंध जो है वो बिगड़ गए। वह रूठ कर अजमेर के तारागढ़ में रही। वह इतिहास में रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई। तो आपको क्या समझ में आया दोस्तों? देखो, राव मालदेव का विवाह कब हुआ? राव मालदेव का विवाह हुआ 1536 में। किसके साथ? जैसलमेर के राव लूनकरण की जो पुत्री थी उमादे, उमादे के साथ में राव मालदेव का विवाह 1536 में हुआ। यही उमादे रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई। अब ये क्यों प्रसिद्ध हुई? क्योंकि जो राव लूनकरण थे, उमादे के पिता, राव मालदेव के ससुर, राव मालदेव की हत्या कराना चाहते थे। और इस बात की जानकारी किसने दी? राव मालदेव की जो सास थी उसने राव मालदेव को ये सूचना भिजवाई। इस सूचना या इस घटना के बाद में राव मालदेव और उमादे दोनों के संबंध जो है वो बिगड़ गए और वह रूठ कर अजमेर के तारागढ़ दुर्ग में रही और रूठी रानी के नाम से वह प्रसिद्ध हुई।
अब दोस्तों अगर आपसे कोई पूछ लिया जाए कि जयपुर अजमेर का जो तारागढ़ दुर्ग है उसके अंदर रूठी रानी के नाम से जो रही थी उस रानी का नाम क्या था, तो वो उमादे नाम था। राव मालदेव की वो धर्म पत्नी थी और उनके पिता का नाम राव लूनकरण था। और उनकी शादी, राव मालदेव और उमादे की शादी 1536 ईस्वी में हुई थी। याद रखना इतनी सारी बातें, ठीक है। आगे चलते हैं। मालदेव ने मेड़ता के वीरमदेव और बीकानेर के राव जेतसी पर आक्रमण कर 1542 ईस्वी में उनके राज्यों पर अधिकार कर लिया। मालदेव ने क्या किया, मेड़ता के वीरमदेव और बीकानेर के राव जेतसी पर आक्रमण करके 1542 में मतलब मेड़ता और बीकानेर पे भी अधिकार कर लिया। वीरमदेव व राव जेतसी <coughs> सॉरी वीरमदेव व राव जेतसी शेर शाह के शरण में चले गए। जो वीरमदेव हैं और राव जेतसी है वो शेर शाह के शरण में चले गए। वीरमदेव कौन? मेड़ता के वीरमदेव और बीकानेर के राव जेतसी। तो राव मालदेव ने क्या किया, उनके राज्यों पे अधिकार कर लिया, तो ये दोनों शेर शाह के पास चले गए। 1539-40 में शेर शाह के हाथों पराजित होकर हुमायूं दर बदर भटक रहा था। तो मालदेव ने हुमायूं को सहायता का संदेश भेजा, क्योंकि मालदेव जानता था कि हुमायूं की पूर्ण पराजय के पश्चात शेरशाह का अगला शिकार स्वयं मालदेव ही होगा। तो ये कहानी क्या चल रही है देखो दोस्तों, अभी हमने उमादे के बारे में पढ़ा जो रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई। उसके बाद हमने देखा कि जो ये राव मालदेव थे एक प्रतापी शासक थे जोधपुर मारवाड़ के, तो इन्होंने मेड़ता और बीकानेर में भी अधिकार किया। मेड़ता के अंदर थे वीरमदेव और बीकानेर के अंदर थे राव जेतसी। जब यहाँ पे इन्होंने राव मालदेव ने अधिकार कर लिया तो वीरमदेव और राव जेतसी शेर शाह के पास चले जाते हैं, ठीक है। और शेर शाह से हुमायूं भी हारा हुआ था, हुमायूं को पराजित किया था किसने? शेर शाह ने। तो हुमायूं भटक रहा था, इसलिए राव मालदेव ने क्या किया, हुमायूं को सहायता का संदेश भेजा। अब आगे देखो, 1543-44 में मालदेव को शेरशाह सूरी का आक्रमण का सामना करना पड़ा। शेरशाह की धूर्तता ने मालदेव और उनके सेनापतियों के बीच में अविश्वास उत्पन्न कर दिया, जिससे मालदेव ने मैदान छोड़ दिया। मगर अपने सेनापति जेता और कुंपा ने जनवरी 1544 में गिरी सुमेल में शेरशाह से युद्ध किया और वीर गति को प्राप्त हुए। देखो, अब इस बात को समझो कि शेरशाह सूरी और राव मालदेव के बीच आक्रमण 1543 और 44 के मध्य हुआ, ठीक है। लेकिन शेरशाह सूरी ने क्या किया कि राव मालदेव और उनके दो सेनापति जेता और कुंपा के मध्य एक संदेह पैदा कर दिया, ठीक है। इस संदेह को देखते हुए राव मालदेव तो मैदान छोड़कर चले गए और 1544 में गिरी सुमेल का युद्ध हुआ, जिसमें शेरशाह सूरी और राव मालदेव की तरफ से, राव मालदेव तो चले गए थे, उनके दो सेनापति जेता और कुंपा ने जो है युद्ध किया, ठीक है। और जेता और कुंपा 1544 में गिरी सुमेल के युद्ध में वीर गति को प्राप्त हुए। उनकी वीरता से प्रभावित होकर शेरशाह का कहना पड़ा, एक मुट्ठी बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। क्या कहा? एक मुट्ठी बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की जो है बादशाहत खो देता। दोस्तों, शेरशाह की मृत्यु 1545 में के बाद मालदेव ने जोधपुर, पोखरण, फलोदी, बाड़मेर, कोटरा, जालोर और मेड़ता पर पूर्ण अधिकार कर लिया। 1562 में मालदेव की मृत्यु हो गई। तो हमने एक बहुत ही अच्छे प्रतापी शासक के बारे में डिस्कस किया है दोस्तों, राव मालदेव। अब मैं आपको एक इसकी पूरी अच्छी सी स्टोरी सुनाता हूं जो आपको याद होने में बहुत हेल्प करेगा। देखो, राव मालदेव ने सबसे पहली बात आपको याद रखनी है कि राव मालदेव ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की मदद की थी। दूसरी बात याद रखनी है कि 1532 में इन्होंने विक्रमादित्य की भी मदद की थी। तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात 1536 ईस्वी की, जो राव मालदेव की जिंदगी से जुड़ा हुआ है। 1536 ईस्वी में राव मालदेव ने जैसलमेर के राव लूनकरण की जो पुत्री थी उमादे के साथ विवाह किया। कब किया? 1536 में। यही उमादे बाद में रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई। अब क्यों हुई उसका कारण सुनो। जो उमादे के पिता थे, यानी कि राव लूनकरण जैसलमेर के शासक, उन्होंने राव मालदेव को मारने की योजना बनाई और यह बात राव मालदेव की जो सास थी उन्होंने राव मालदेव तक भिजवाई। जब ये बात राव मालदेव को पता चली तो राव मालदेव और उमादे दोनों के संबंध खराब हो गए। ठीक है, जब दोनों के संबंध खराब हो गए तो उमादे मारवाड़ को छोड़कर अजमेर चली गई और अजमेर के तारागढ़ दुर्ग में रही और इसी दुर्ग का जो नाम, इसी दुर्ग के अंदर यह रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई। तो ये कहानी आपको समझ में आई। ये कहानी थी 1536 ईस्वी की। 1536 में राव मालदेव का विवाह राव लूनकरण की बेटी उमादे के साथ में हुआ और ये उमादे इतिहास में रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई, अजमेर के तारागढ़ दुर्ग में रही थी। इसके बाद दूसरी कहानी पे चलते हैं। ये तो इनके वैवाहिक जीवन की कहानी थी। अब आगे राव मालदेव एक प्रतापी शासक थे, तो इन्होंने क्या किया, मेड़ता और बीकानेर, मेड़ता के विरमदेव और बीकानेर में थे राव जेतसी, इन्होंने मेड़ता और बीकानेर पे अधिकार कर लिया। जब मेड़ता और बीकानेर में अधिकार किया तो मेड़ता के विरमदेव और बीकानेर के राव जेतसी शेर शाह के पास चले गए। किसके पास गए? शेर शाह सूरी के पास चले गए। शेर शाह सूरी ने 1543-44 के अंदर मालदेव पे आक्रमण किया। कब किया? 1543-44 में राव मालदेव पर आक्रमण शेर शाह सूरी के द्वारा किया गया। अब हुआ क्या कि राव मालदेव और उनके दो सेनापति थे, जेता और कुंपा। तो राव मालदेव और जेता और कुंपा उनकी दो सेनापति के मध्य शेर शाह सूरी ने एक गेम खेला और उन दोनों के मध्य संदेह पैदा हो गया। जब संदेह पैदा हो गया तो राव मालदेव बीच में ही मैदान छोड़कर चला गया और जेता और कुंपा ने 1544 में, जो कि गिरी सुमेल के युद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुआ, शेर शाह के साथ में युद्ध किया गया। ठीक है, यह गिरी सुमेल के युद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुआ था। 1544 में गिरी सुमेल का युद्ध जेता और कुंपा और शेर शाह सूरी के मध्य हुआ। गिरी सुमेल के युद्ध में 1544 के अंदर जेता और कुंपा वीर गति को प्राप्त हुए। क्लियर?
लेकिन शेरशाह सूरी इनकी वीरता को देख के घबरा गया था और कहा कि मैं एक मुट्ठी बाजरे के लिए हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। ये कथन किसका है? शेरशाह सूरी का है। और किसकी वीरता के लिए? 1544 के अंदर जो गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था उसमें जेता और कुंपा जो कि राव मालदेव के सेनापति थे, उनकी वीरता को देखते हुए शेरशाह सूरी ने क्या कहा? एक मुट्ठी बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। ठीक है, इसके बाद आगे अगर हम बात करें तो शेरशाह की मृत्यु 1545 में हो जाती है। उसके बाद राव मालदेव के द्वारा जोधपुर, पोखरन, फलोदी, बाड़मेर, कोटरा, झालोड़ और मेड़ता में पूर्ण अधिकार राव मालदेव का हो जाता है और 1562 के अंदर राव मालदेव की मृत्यु हो जाती है दोस्तों। तो अब बताओ आपको राव मालदेव के बारे में कोई भी कंफ्यूजन है तो मैंने आपको इतनी सिंपल लैंग्वेज के अंदर इसको समझाया है जो कि आपको कहीं पे कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब हम बात कर रहे हैं दोस्तों राव चंद्रसेन के बारे में। राव चंद्रसेन ने अपने सबसे बड़े पुत्र राम से अप्रसन्न होकर अपने राज्य से निर्वासित कर दिया और अपने दूसरे पुत्र उदय सिंह से भी मालदेव खुश न था, अंत उसे भी अपना उत्तराधिकारी नहीं बनाया। अंततः चंद्रसेन मालदेव का उत्तराधिकारी बना जो उसका तीसरा पुत्र था। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं राव चंद्रसेन के बारे में। राव चंद्रसेन के तीन पुत्र थे। तो राव मालदेव के तीन पुत्र थे। ठीक है, ये राव मालदेव के ऊपर हमने अभी डिस्कस किया। 1562 के अंदर राव मालदेव की मृत्यु हो गई और 1562 से राव चंद्रसेन जो है शासक बना। तो राव मालदेव अपने बड़े पुत्र राम से अप्रसन्न था, इसलिए उसने उसे राज्य से निर्वासित कर दिया। और दूसरा पुत्र था उदय सिंह, उससे भी मालदेव खुश नहीं था। और अंत में अपने तीसरे पुत्र चंद्रसेन को मालदेव का उत्तराधिकारी बना, जो कि मालदेव का तीसरा पुत्र था। चंद्रसेन को अपने दो बड़े भाई राम और उदय सिंह के विरोध का सामना करना पड़ा। 1564 में राम सहायता लेकर अकबर के शरण में चला गया। अकबर ने हुसैन कुली खां के नेतृत्व में एक सेना भेजकर जोधपुर पर अधिकार कर लिया। कब? 1564 के अंदर।
देखो दोस्तों क्या कहानी हुई, हमने राव मालदेव के बारे में अच्छे से डिस्कस किया। अभी राव मालदेव के 3 पुत्र थे। पहला पुत्र था राम, जिसको जो है राव मालदेव पसंद नहीं करता था। दूसरा पुत्र था उदय सिंह, उसको भी राव मालदेव पसंद नहीं करता था। और राव मालदेव ने अपने तीसरे पुत्र राव चंद्रसेन को उत्तराधिकारी बना दिया। अब जब ये उत्तराधिकारी बन गया कौन, राव चंद्रसेन, तो राम और उदय सिंह जो कि इसके ज्येष्ठ भाई थे वो दोनों चले गए अकबर के पास। किसके पास? अकबर के पास चले गए। और अकबर ने 1564 में राम की सहायता करने के लिए एक सेना भेजी। किसके नेतृत्व में? हुसैन कुली खां के नेतृत्व में एक सेना भेजी और जोधपुर पर अधिकार कर लिया। किसके? जोधपुर पर अधिकार कर लिया। किसके नेतृत्व में सेना भेजा गया? याद रखना, हुसैन कुली खां के नेतृत्व में 1564 में एक सेना भेजी गई। 1570 ईस्वी में अकबर ने नागौर दरबार के दौरान चंद्रसेन भी जोधपुर प्राप्ति की आशा से नागौर पहुंचा। चंद्रसेन ने क्या किया, 1570 में अकबर के नागौर दरबार के दौरान चंद्रसेन भी जोधपुर प्राप्ति की आशा से नागौर पहुंचा, मगर अकबर का उसके भाइयों राम और उदय सिंह की ओर झुकाव देखकर उसने नागौर छोड़ दिया और संघर्ष का रास्ता चुन लिया। तो देखो दोस्तों क्या समझ में आया आपको, 1570 में जब नागौर दरबार लगाया गया था अकबर के द्वारा, तो चंद्रसेन भी वहां पे पहुंचा, लेकिन उसने देखा कि अकबर का अपने बड़े भाई राम और उदय सिंह के प्रति झुकाव ज्यादा है, उनके प्रति लगाव ज्यादा है। तो चंद्रसेन को लगा कि अकबर जो है मुझे जो जोधपुर नहीं देगा, इसलिए उसने जो है संघर्ष का रास्ता चुना। ठीक है, अकबर ने बीकानेर के राय सिंह को जोधपुर का उत्तराधिकारी नियुक्त कर चंद्रसेन को मारवाड़ से सहायता मिलने या इस मार्ग में गुजरात में हानि पहुंचाने की संभावना को समाप्त कर दिया। तो अकबर ने क्या किया, बीकानेर के जो शासक थे राय सिंह, उनको जोधपुर का क्या बना दिया गया, अधिकारी नियुक्त कर दिया गया। ठीक है, तो दोस्तों एक बार यहां तक समझते हैं फिर आगे चलेंगे। पहला हमने क्या समझा, राव मालदेव के 3 पुत्र हैं, राम, उदय सिंह और चंद्रसेन। तो राव मालदेव उदय सिंह और राम से प्रसन्न नहीं था, इसलिए उसने अपने तीसरे पुत्र चंद्रसेन को शासक बना दिया। लेकिन जब चंद्रसेन शासक बना तो क्या हुआ कि राम और उदय सिंह जो है वो गुस्सा हो गए। राम और उदय सिंह अकबर की सेना अकबर से मिल गए और अकबर से रिक्वेस्ट की या निवेदन किया कि आप जो है जोधपुर पर आक्रमण करो। तो 1564 ईस्वी के अंदर एक सेना हुसैन कुली खां के नेतृत्व में जोधपुर में भेजा गया और जोधपुर पे अधिकार कर लिया गया। फिर हम बात करते हैं 1570। 1570 में अकबर के द्वारा नागौर में दरबार लगाया गया। वहां पे राव चंद्रसेन भी उपस्थित हुआ था। राव चंद्रसेन क्यों आया था कि जो जोधपुर है वो मुझे वापस दे दिया जाए, लेकिन उसने देखा कि अकबर का जो झुकाव है उसके ज्येष्ठ भाई राम और उदय सिंह के प्रति ज्यादा है, जिससे चंद्रसेन को यह बात समझ में आ गई कि अकबर जो है मुझे जोधपुर नहीं देगा। तो इसलिए राव चंद्रसेन ने वह अकबर दरबार को त्याग किया और संघर्ष का रास्ता चुन लिया। ठीक है, अकबर ने बीकानेर के राय सिंह को जोधपुर का अधिकारी जो है वो नियुक्त कर दिया, जिससे चंद्रसेन को मारवाड़ से सहायता मिलने या इस मार्ग में गुजरात में हानि पहुंचाने की संभावना जो है वो समाप्त हो गई। फिर देखते हैं 1565। 1565 ईस्वी में जोधपुर को छोड़ने के बाद चंद्रसेन ने कुछ समय तो भाद्राजून में रहकर मुगलों की फौजों का मुकाबला किया, परंतु जब मुगल सेना ने उसे चारों ओर से घेर लिया तो वहां से हटकर उसने सिवाना में अपना मोर्चा बनाया। देखो, इनका जीवन भी संघर्षमय जीवन रहा। जैसे मारवाड़ के राव चंद्रसेन और मेवाड़ के जो थे महाराणा प्रताप, दोनों की कहानी बहुत सेम है, मिलती जुलती है। ठीक है, तो 1565 में जोधपुर के को छोड़ने के बाद चंद्रसेन ने कुछ समय तो भाद्राजून में रहकर मुगलों की सेना का मुकाबला किया, लेकिन जब मुगलों की सेना ने इनको घेर लिया तो उन्होंने अब मोर्चा सिवाना को अपना मोर्चा बनाया। कहाँ पे? सिवाना को। सिवाना का गढ़ पहाड़ी भाग दुर्गम थे। वहां जब चंद्रसेन का पता न लगा तो मुगल अधिकारियों ने उसके समर्थकों को समाप्त करने का प्रयास किया। रावल सुखराज, सुजा तथा देवीदास चंद्रसेन के साथी थे। मुगल सेनाओं ने इन्हें भी जगह जगह खूब खदेड़ा। इसके बाद चंद्रसेन के विरुद्ध सिवाना में मुगल शक्ति लगा दी गई। ठीक है, सिवाना के अंदर भी जो है मुगल शक्ति लगा दी गई। किसके विरुद्ध? राव चंद्रसेन के विरुद्ध, जिससे तंग आकर वह रामपुरा के पहाड़ों में चला गया। यह जानकर कि मुगलों की छोटी सेना के लिए इतनी विस्तृत पहाड़ी प्रदेश को घेरना कठिन था।
बादशाह की सेना में वृद्धि कर दी। बादशाह ने क्या किया, सेना में वृद्धि कर दी। फिर भी चंद्रसेन जो है वो हाथ न आ सका। सिवाना से निकलकर चंद्रसेन पिपलोद और वहां के कनुजा के पहाड़ों में चला गया और आसपास लूट खसोट आरंभ कर दी। इस नीति से मारवाड़ के लोग जो है वो अप्रसन्न हो गए। ऐसी स्थिति में उसने मारवाड़ छोड़कर सिरोही और फिर डूंगरपुर और बांसवाड़ा में शरण लेनी पड़ी। फिर भी मुगल सेना ने उसका पीछा न छोड़ा। इस प्रकार निरंतर मुगलों से चंद्रसेन संघर्ष करता रहा और 1581 में अपनी मृत्यु तक इसे जारी रखा। विश्वेशनाथ रेऊ ने चंद्रसेन की तुलना महाराणा प्रताप से की है। देखो मैंने अभी आपको बताया ना, विश्वेश्वरनाथ रेऊ ने चंद्रसेन की तुलना महाराणा प्रताप के साथ की है, जिसे उसी के समान मुगल शक्ति का सामना करना पड़ा और पहाड़ों में भटकने के बाद भी मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की। इसी कारण राव चंद्रसेन को मारवाड़ का प्रताप भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें से आपको इतनी सब चीजें याद करने की जरूरत है नहीं, बस आपको इतना ध्यान रखना है। देखो मैं आपको एक सुना देता हूँ स्टोरी अच्छे से जो आपको याद हो जाए कि राव मालदेव के तीन पुत्र राम, उदय सिंह और चंद्रसेन। राव मालदेव के द्वारा उत्तराधिकारी बनाया गया राव चंद्रसेन को, जो कि सबसे छोटे और तीसरे नंबर के थे। तो राम और उदय सिंह गुस्सा होकर अकबर की अधीनता स्वीकार की और अकबर को कहा कि जोधपुर के अंदर हमला कर दीजिए। तो जोधपुर अकबर ने क्या किया, 1564 ईस्वी में हुसैन कुली खां के नेतृत्व में एक सेना भेजकर जोधपुर में अधिकार हो गया। फिर बात होती है 1570 में। 1570 में क्या हुआ, अकबर ने नागौर दरबार लगाया तो राव चंद्रसेन भी वहां पे पहुंचा था। राव चंद्रसेन ने सोचा कि अब जो है मुझे अपना जोधपुर लौटा दिया जाएगा। लेकिन जब राव चंद्रसेन अकबर के दरबार में पहुंचा तो वहां पे पहले से ही उसके भाई राव और उदय सिंह मौजूद थे और अकबर का जो झुकाव है वो राम और उदय सिंह के प्रति ज्यादा था। तो जो राव चंद्रसेन है वो समझ गए कि ये जो जोधपुर है ये अकबर मुझे अब नहीं देने वाला। तो राव चंद्रसेन ने वहीं पे जो है दरबार को त्याग किया और संघर्ष का रास्ता चुन लिया दोस्तों। ठीक है, इतनी सी बात आपको समझ में आ गई। और अकबर ने क्या किया, बीकानेर के राय सिंह को जो है जोधपुर का शासक उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। ठीक है, जोधपुर का उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। उसके बाद चंद्रसेन को मारवाड़ की सहायता मिलना खत्म हो जाए। ठीक है, अब देखो आगे, आगे बस इतनी सी बात याद रखना कि राव चंद्रसेन को मारवाड़ का प्रताप कहा जाता है। राव चंद्रसेन ने भी अपनी जीवन महाराणा प्रताप के समान ही पहाड़ों में व्यतीत किया था। ठीक है, तो इसलिए चंद्रसेन को मारवाड़ का प्रताप कहा जाता है। बस एक नाम और याद रख लेना, विश्वेश्वरनाथ रेऊ ने चंद्रसेन की तुलना महाराणा प्रताप के साथ में की थी। तो अभी हमने इसमें यही देखा कि पहले यह भाद्राजून थे, उसके बाद ये वहां से हटकर सिवाना चले गए, उसके बाद मतलब फिर भी कहीं पे भी जाते तो मुगलों की सेना उनका पीछा करती रहती और इन्होंने अंत तक, जब तक इनकी मृत्यु नहीं हुई तब तक इन्होंने क्या किया, संघर्ष को जारी रखा। ठीक है, तब तक इन्होंने संघर्ष को जारी रखा। अब हम बात करते हैं मोटा राजा उदय सिंह। 1581 से 1583 ईस्वी तक मारवाड़ खालसा सीधे केंद्र के अधीन क्षेत्र था। 1583 में अकबर ने उदय सिंह को मुगल अधीनता में जोधपुर का शासक नियुक्त किया। कब? 1583 में। यह राव चंद्रसेन का भाई था। तो आपने देखा राव चंद्रसेन के, राव मालदेव के तीन बेटे थे ना, राम, उदय सिंह और चंद्रसेन। जब चंद्रसेन की मृत्यु हो गई तो मोटा राजा उदय सिंह, जो उदय सिंह थे, इनको यहाँ का शासक 1583 में अकबर ने उदय सिंह को मुगल अधीनता में जोधपुर का शासक नियुक्त किया। ठीक है, ये चंद्रसेन का भाई था। उदय सिंह ने 1587 में अपनी पुत्री जोधाबाई, जो कि जगत गुसाई के नाम से प्रसिद्ध हुई, का विवाह जहांगीर के साथ हुआ। खुर्रम जहांगीर की इसी पत्नी का उसे उत्पन्न पुत्र था। इस विवाह का अवसर पर उदय सिंह को 1000 का मनसबदार बनाया गया। कितने का? 1000 का मनसबदार बनाया गया। तो हम बात कर रहे हैं दोस्तों मोटा राजा उदय सिंह के बारे में। किसके बारे में? मोटा राजा उदय सिंह के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो मोटा राजा उदय सिंह के मध्य मारवाड़, मोटा राजा उदय सिंह को शासक किसने बनाया? 1583 में अकबर ने अपनी अधीनता में जोधपुर का शासक नियुक्त किया। मोटा राजा उदय सिंह जो है राव चंद्रसेन से बड़े भाई थे, राव चंद्रसेन के बड़े भाई थे दोस्तों। ठीक है, अब क्या हुआ, जब उदय सिंह ने अपनी पुत्री 1587 में अपनी पुत्री जोधाबाई, जिसको हम जगत गोसाई के नाम से भी जानते हैं, का विवाह जहांगीर के साथ कराया।
खुर्रम जहांगीर की इसी पत्नी से उत्पन्न हुआ था। खुर्रम जो है जहांगीर की इसी पत्नी से उत्पन्न पुत्र था। इस विवाह के अवसर पर उदय सिंह ने 1000 का मनसबदार मनाया गया। तो दोस्तों इस बात से समझो इस कहानी को कि मोटा राजा उदय सिंह के नाम से जो प्रसिद्ध हुए, उन्होंने अकबर की अधीनता में ही जो है जोधपुर के शासक बने और अपनी और मुगल और मारवाड़ के संबंध वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाले। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा, मुगल और मारवाड़ के मध्य वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाले कौन हैं? तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? मोटा राजा उदय सिंह। मोटा राजा उदय सिंह की जो बेटी थी उसका नाम था जगत गोसाई, या फिर आप बोल सकते हो जोधाबाई। तो इसका विवाह किसके साथ होता है? जो ये इसका विवाह जो है शाहजहां के साथ, शाहजहां के साथ विवाह होता है। उसमें देखो जहांगीर के साथ विवाह होता है। किसके साथ? शाहजहां नहीं, जहांगीर के साथ विवाह होता है। और जहांगीर और जगत गोसाई का पुत्र ही खुर्रम कहलाता है। इस विवाह के अवसर पे जो उदय सिंह है उनको 1000 का मनसबदार भी मनाया जाता है। ठीक है, अब आगे हम पढ़ें महाराजा जसवंत सिंह के बारे में। अब हम महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के ऊपर डिस्कस करेंगे। जसवंत सिंह का जन्म 1626 ईस्वी में बुरहानपुर में हुआ था। अपने पिता गज सिंह के स्वर्गवास के समय जसवंत सिंह अपने विवाह हेतु बूंदी में था। गज सिंह की मृत्यु का समाचार पाते ही बादशाह शाहजहां के द्वारा उसे आगरा पहुंचने का निमंत्रण भी मिला। वहां पहुंचने पर शाही तौर से उसे टीका दिया गया और खिलयत, जड़ाऊ, जमदर आदि वस्तुओं से सम्मानित किया गया। इसी अवसर पर उसे राजा का खिताब तथा 4000 मनसब प्रदान किया गया। चूंकि उसकी आयु उस समय 11 वर्ष की थी, बादशाह ने आसोप ठाकुर राजपूत कुमावत को 1000 जात और 400 सवार का मनसब देकर जोधपुर राज्य का मंत्री नियुक्त किया। ठीक है, देखो हम बात कर रहे हैं महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के बारे में। तो महाराजा जसवंत सिंह प्रथम का जन्म कब हुआ है? 1626 के अंदर बुरहानपुर में हुआ था। 1626 के अंदर बुरहानपुर के अंदर महाराजा जसवंत सिंह प्रथम का जन्म हुआ था। अपने पिता गज सिंह के स्वर्गवास के समय जसवंत सिंह अपने विवाह हेतु बूंदी में था। दोस्तों कहाँ पे थे? बूंदी में थे। गज सिंह की मृत्यु के बाद समाचार मिलते ही बादशाह शाहजहां ने आगरा से पहुंचने का निमंत्रण भी मिला। वहां पहुंचने पर शाही तौर से टीका दिया गया और जड़ाऊ, जमदर आदि वस्तुएं जो है सम्मान करने के लिए महाराज जसवंत सिंह को प्रदान की गई। इसी अवसर पर राजा का खिताब 4000 जात का सवार का मनसब प्रदान किया गया। उनकी आयु 11 वर्ष की थी तो बादशाह के आसोप ठाकुर राज सिंह कुमावत को जोधपुर का राज्य मंत्री बनाया गया। तो हम जोधपुर के जो शासक हैं यह महाराजा जसवंत सिंह के बारे में हम बात कर रहे हैं। महाराजा जसवंत सिंह को 4000 का मनसब किसने दिया था? शाहजहां के द्वारा दिया गया। ठीक है। और जोधपुर का राज्य मंत्री किसे नियुक्त किया गया? आसोप ठाकुर राज सिंह कुंपावत को। आसोप ठाकुर राज सिंह कुंपावत को 1645 ईस्वी में इसे आगरा का प्रबंध सौंपा गया और 1648 में कंधार अभियान पे भेजा गया। देखो 1645 में क्या दिया गया? आगरा का प्रबंध सौंपा गया और 1648 में कंधार अभियान पर भेजा गया। यह उत्तराधिकारी युद्ध था। उसमें औरंगजेब के विरुद्ध धर्मत का युद्ध में दारा का साथ दिया था इन्होंने। धर्मत का युद्ध हुआ था जिसमें औरंगजेब के विरुद्ध इन्होंने और दारा का साथ दिया, लेकिन कासिम खां के विश्वासघात के कारण दारा की पराजय हुई और जसवंत सिंह को जोधपुर लौटना पड़ा। दोस्तों 1645 में एक उत्तराधिकारी का युद्ध हुआ। उत्तराधिकारी के युद्ध में जो है जो औरंगजेब के विरुद्ध इन्होंने धर्मत का युद्ध लड़ा था। इन्होंने दारा की सहायता की थी, दारा के साथ से इन्होंने युद्ध किया, लेकिन कासिम खां के विश्वासघात के कारण दारा पराजय हुआ और जसवंत सिंह को जो है जोधपुर लौटना पड़ा। ठीक है, आगे देखो, जो जसवंत सिंह के जोधपुर लौटने पर उदयपुर रानी ने किले के द्वार खोलने से इनकार कर दिया। किसके? जसवंत सिंह। हम महाराजा जसवंत सिंह की बात कर रहे हैं। महाराजा जसवंत सिंह जब युद्ध में हार गए, कौन से? धर्मत के युद्ध में, तो जब जो वापस जोधपुर लौटे तो उदयपुर रानी जो है उसने किले का द्वार खोलने से इनकार कह दिया और कहलवा भेजा कि राजपूत या तो युद्ध में विजयी लौटते हैं या वहां मर मिटते हैं। महाराजा पराजय के बाद नहीं लौट सकते। यह कहकर वह सती होने की तैयारी करने लगी। अंत में रानी की मां के समझाने एवं जसवंत सिंह द्वारा पराजय का बदला लेने का वचन देने पर दुर्ग के द्वार खोले गए। इस कथा की सत्यता पर संदेह किया जाता है, किंतु इस कथा को श्यामल दास ने मान्यता दी है। किसने? श्यामल दास ने। 5 जनवरी 1659 के खजुआ के मैदान में औरंगजेब और जसवंत सिंह के आपसी अविश्वास के कारण वह शाही डेरे को लूटकर जोधपुर रवाना हो गया। बाद में जय सिंह की मध्यस्थता में जसवंत सिंह और मुगल सम्राट औरंगजेब के बीच मनमुटाव कम हुआ। तो अभी तो ये बात समझने की कोशिश करो, धर्मत का युद्ध। देखो, महाराजा जसवंत सिंह के मध्य में जो धर्मत का युद्ध हुआ, महाराजा जसवंत सिंह ने जो धर्मत का युद्ध किया था, यह एक उत्तराधिकारी युद्ध के नाम से प्रसिद्ध था और इसमें औरंगजेब के विरुद्ध इन्होंने दारा थे, दारा का साथ दिया था। किसमें? औरंगजेब ने धर्मत के युद्ध में। लेकिन कासिम खां के विश्वासघात से दारा पराजय हुआ और जसवंत सिंह जो है वो भी पराजय हो गए, क्योंकि उन्होंने दारा की सहायता की थी, तो पराजय हो गए और पराजय होकर जोधपुर लौटे। तो जसवंत सिंह जब जोधपुर लौटे तो उनकी जो उदयपुरी रानी थी, किले का द्वार खोलने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि जो ये महाराजा है, या तो वो जीत कर आते हैं या वो पराजय, या वो मृत्यु वीरता को जो है वीर गति को प्राप्त होते हैं, या फिर वो जीत कर आते हैं, हार के कभी भी नहीं लौट सकते। लेकिन और वो क्या करने लगी, सती होने की तैयारी करने लगी। अंत में रानी की जो मां के समझाने पर जसवंत सिंह द्वारा पराजय का बदला लेने का वचन देने के बाद दुर्ग के दरवाजे खोले गए। कहा जाता है इस कथन की जो सत्यता पर प्रमाणित कौन करता है, श्यामल दास जो है की मान्यता देते हैं कि यह कथा जो है सत्य है। 5 जनवरी 1659 के खजुआ के मैदान में औरंगजेब और जसवंत सिंह के आपसी अविश्वास के कारण वह शाही डेरे को लूटकर जोधपुर रवाना हो जाता है। ठीक है, बाद में जयसिंह की मध्यस्थता में जसवंत सिंह और मुगल सम्राट के मध्य मनमुटाव कम होता है। फलत इसका मनसब पूर्ण बहाल कर 1659 में उसे गुजरात का सूबेदार बना दिया। 1659 के अंदर गुजरात का सूबेदार बना दिया गया। 1662 ईस्वी में जसवंत सिंह को मराठा के विरुद्ध शाइस्ता खां की सहायता करने के लिए दक्षिण भेजा गया, परंतु वहां शिवाजी के विरुद्ध कोई खास सफलता नहीं मिली। 1673 ईस्वी में जसवंत सिंह को काबुल भेजा गया। बाद में उसे जमरूद में रहने का आदेश दिया गया और वहीं 28 नवंबर 1678 के अंदर इसकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों। ठीक है, तो ये हमने महाराजा जसवंत सिंह के बारे में पढ़ा। महाराजा जसवंत सिंह की कहानी कैसी है देखो। महाराजा जसवंत सिंह का जन्म 1626 में बुरहानपुर में हुआ था दोस्तों। पहली ये बात। दूसरी, शाहजहां के द्वारा 4000 का मनसब इन्हें प्रदान किया गया था और इनके जो राज्य मंत्री थे वो थे आसोप ठाकुर राज सिंह कुंपावत। ठीक है, इसके बाद हमने देखा कि धर्मत का युद्ध हुआ। धर्मत के युद्ध में इन्होंने औरंगजेब के विरुद्ध दारा की सहायता की थी। यह धर्मत का जो युद्ध है यह कब हुआ? यह जो धर्मत का युद्ध है दोस्तों 1657-58 के मध्य हुआ था और औरंगजेब के विरुद्ध इन्होंने दारा की सहायता की। तो इसमें किसकी कासिम खां के विश्वासघात से दारा पराजय हुआ और जसवंत सिंह भी पराजय हो गए, क्योंकि जसवंत सिंह दारा शाह की सहायता कर रहे थे। तो जसवंत सिंह कहाँ लौट कर आ जाते हैं? जोधपुर लौट कर आ जाते हैं। जब यह जोधपुर लौट कर आते हैं तो इनकी जो पत्नी थी उदयपुरी रानी, उन्होंने दुर्ग के किले की दरवाजे खोलने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि इनका मानना था कि जो मारवाड़ शासक है या तो वो युद्ध में वीरगति को प्राप्त करे या फिर वो जीत कर आए, पराजय होकर लौट कर नहीं आ सकते हैं। ठीक है, तो वो सती करने की तैयारी करने लगी। अंत में रानी की मां के समझाने पर और जसवंत सिंह द्वारा पराजय का बदला लेने की बात कहने पर उन्होंने दुर्ग के दरवाजे खोलने के आदेश दिए। इसके बाद 5 जनवरी 1659 में खाजुआ के मैदान में औरंगजेब और जसवंत सिंह के मध्य आपसी मतभेद होने लगे थे। ठीक है, आगे देखो 1659 में गुजरात का सूबेदार बना दिया गया। 1659 के अंदर गुजरात का सूबेदार बना दिया गया। बाद में जयसिंह की मध्यस्थता से जयसिंह और मुगल सम्राट औरंगजेब के बीच में क्या हुआ, मनमुटाव को थोड़ा कम किया गया। ठीक है, तो इसके बाद 1659 में गुजरात का सूबेदार बना दिया गया और 1662 में मराठा के विरुद्ध जो है शिवाजी के विरुद्ध इन्होंने युद्ध किया, लेकिन उसमें कोई खास सफलता इन्हें मिली नहीं। उसके बाद देखो 28 नवंबर 1678 के अंदर इनकी मृत्यु हो गई। जसवंत सिंह विद्वानों का आश्रय देता था। उसके समय विद्वानों ने सूरत मिश्र, नर हरिदास, नवीन कवि, बनारसी दास आदि प्रसिद्ध है। मुनोत नैन्सी भी इनका मंत्री था। देखो ये इंपॉर्टेंट है, बाकी कोई चीजें याद रखो नहीं रखो। नैन्सी ने क्या लिखा है, नैन्सी ख्यात व मारवाड़ी परगना विगत नामक ग्रंथ की रचना की थी।
जो जसवंत सिंह थे वो क्या करते थे, विद्वानों के आश्रयदाता थे, यानी कि विद्वानों को आश्रय देते थे। ठीक है, इस बात को ध्यान रखें। मुनोत नैन्सी जो है वो इन्हीं का ही मंत्री था। नैन्सी ने नैन्सी ख्यात व मारवाड़ी परगना नामक ग्रंथ लिखा है मित्रों। ठीक है, तो यहाँ पे आज हमने मारवाड़ का जो rathore vansh है वो पूरा डिस्कस कर लिया है। कल हम बीकानेर के rathore vansh के ऊपर डिस्कशन स्टार्ट करेंगे मित्रों। आज की क्लास यहीं कंप्लीट होती है। अगर आपको समझ में आया मेरा लेक्चर तो प्लीज कमेंट, कॉल या व्हाट्सएप जरूर करें। मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें दोस्तों मेरे को, जिससे मैं आगे से आगे और अच्छी से अच्छी चीजें आपको प्रोवाइड करा पाऊं। मेरा एक ही मकसद है दोस्तों कि आपको मैं फ्री के अंदर एक अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड कराना चाहता हूं, जिससे आपका सिलेक्शन हो। एक ही चीज को बार बार रिपीट कराना नहीं चाहता, जिससे कि आप एक ही चीज में स्ट्रांग हो जाए, बाकी चीजें आपको नहीं पढ़ाई जाए। मैं पूरा सिलेबस आपको यहाँ पे कराना चाहता हूँ। ठीक है friends, thank you, have a nice day, bye bye.